तो हमारा छोटा सा प्यारा सा हल्क एक शॉटगन लेके देखते हैं क्या करते हैं। यहाँ पर I think बंदा एक कहाँ पर है, आसपास तो होगा ही। ओहो सामने एक शॉटगन वाला, दो शॉटगन का डैमेज, ओ बहुत बढ़िया मार रहा है बंदा। पहले यहाँ पर कवर लेंगे, I think वो मार सकता है हील करने के। बंदा आ रहा है, एक हेडशॉट खत्म। Hello guys, welcome to Arpan gaming, welcome to free fire battlegrounds. तो आज हम एक्सपेरिमेंट करेंगे M ten fourteen versus दो गोली वाला shotgun M eighteen eighty seven, जो भी बोलो M eighteen eighty seven, one eight eight seven जो भी हो, तो उस दो गन का हम कॉम्बाइन करेंगे, देखेंगे कौन सा बेटर है, close range, long range, headshot सब कुछ देखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, और जो भी भाई हो चैनल पर नहीं आए हो बस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कौन सा अच्छा है। तो पहला नंबर है क्लोज रेंज का डैमेज। दो ही शॉटगन मेरे पास है और दो ही बंदा बिना वेस्ट के यहाँ पर खड़ा है, है तो वो लोग खोल देंगे, मैं बोला हूँ। तो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं बिना वेस्ट के। पहले एकदम क्लोज जाऊँगा एंड क्लोज रेंज पे पूरा बॉडी पे दो शॉट मारूंगा, ठीक है, इस पे मारूंगा एंड इस पे मारूंगा। तो क्लोज रेंज पे कौन सा गन कैसा डैमेज देता है, डाउन होता है कि नहीं, कितना शॉट पे, देखते रहो। फर्स्ट क्लोज रेंज का डैमेज हम ट्राई कर रहे हैं। तो एकदम क्लोज पे गया एंड थोड़ा दूर से एक दो, तो दो शॉट मारा, इस गन से डाउन हो गया, ठीक है। तो ये हील कर रहा है, तो देख रहे हो दो शॉटगन का डैमेज मारा, ये डबल दो बुलेट वाला शॉटगन डाउन हो गया। तो अब हम ट्राई करेंगे M ten fourteen, M eight eighty seven नहीं, एम टेन फोर्टीन ट्राई करेंगे। दो शॉट में बंदा डाउन होता है क्या नहीं। तो चलो एक बंदा यहाँ पर खड़ा है, इसके पास भी भेस नहीं है, तो हम मारेंगे वही सेम रेंज से, थोड़ा सा क्लोज नहीं, सेम रेंज से, और, और दो शॉटगन शॉट। तो यहाँ पर दो शॉटगन मारा, देख रहे हो ये डाउन हो चुका है। मतलब दो ही शॉटगन आप क्लोज रेंज पे मारोगे तो बंदा डाउन होगा। ये बिना वेस्ट के कर रहा हूँ, मतलब वेस्ट दो होगा, तीन होगा, एक होगा, वो अलग अलग डिपेंड है। बट दो ही शॉटगन सेम रेंज जब होता है एकदम क्लोज रेंज पे बॉडी पे मारो तो वो बंदा ज़रूर डाउन होगा। तो ये रहा फर्स्ट एक्सपेरिमेंट का फर्स्ट पार्ट कि आप बॉडी डैमेज दो गन से करो तो डैमेज होगा एंड डाउन होगा, दो शॉट में उसके पास वेस्ट नहीं हो तो। तो और एक चीज़ आपने नोटिस किया है कि नहीं, 17 करके डैमेज दे रहा है इस शॉटगन से और इसमें 26 करके डैमेज दे रहा है। तो ये रहा फर्स्ट एक्सपेरिमेंट जिसमें आप लोग देखें दो शॉटगन क्लोज रेंज पे दो शॉट में ही डाउन हो रहा है, मतलब क्लोज रेंज में दो ही सक्सेस है, आप दोनों ही क्लोज रेंज पे बड़ी आसानी से चला सकते हो एंड दो गोली मार के बिना भेज बंदे को डाउन कर सकते हो। बट डैमेज से फ़र्क है, इसका 26 है बिना स्किन वाला, उसका भी बिना स्किन वाला 17 है। तो चलो दोनों अलग अलग देख लिया कौन सा अच्छा है, बट दोनों ही सेम लेवल का डैमेज दे रहा है। तो चलो आप सेकेंड एक्सपेरिमेंट करते हैं, जो होगा मैं थोड़ा दूर से मारूंगा। तो दूर से मारने पे क्या होता है देखते रहो आप, मैं यहाँ पर से दूर जाऊंगा। तो फर्स्ट हम देखें क्लोज रेंज का डैमेज एंड नेक्स्ट हम देखेंगे लॉन्ग रेंज का डैमेज कौन सा अच्छा है। तो फर्स्ट ये शॉटगन का सब लोग जानते हैं, इसका रेंज बहुत ज़्यादा है, 15 करके डैमेज एंड 15 ये बंदा डाउन, ठीक है। तो दो गोली मारा लॉन्ग रेंज पे, एक बंदा बिना वेस्ट के डाउन हो गया। तो ये रहा फर्स्ट, आप लोग देखे दो गोली मैंने मारा। तो आप इस शॉटगन M1040 से लॉन्ग रेंज पे मारूंगा इस बंदे को, ठीक है। डाउन होता है कि नहीं देखो, एक मिस गया, दो मिस गया, तीन, देख रहे हो मैं मार रहा हूँ, तीन, चार और पाँच और छः। तो छः मैंने पकड़ लिया, एक मेरा मिस गया था, मतलब पांच गोली मारोगे लॉन्ग रेंज पे तब भी एक बंदा डाउन होगा, वो भी मेरे तो दो ही का भी स्किन नहीं है। तो एक्सपेरिमेंट सेकंड हुआ कि रेंज के दूर पे जाने के, क्लोज रेंज पे दो ही सेम काम कर रहा है, बट लॉन्ग रेंज पे छोटा शॉटगन जो डबल शॉटगन है, डबल गोली वाला जो दो गोली निकलता है M1887, वो लॉन्ग रेंज पे बहुत अच्छा काम करता है, लॉन्ग रेंज पे के लिए बेस्ट है। दो गोली आप मारोगे बंदा डाउन हो जाएगा, यार फोर का लेवल थ्री का बेस्ट हो तो ज़रूर डैमेज होगा। बट ये शॉटगन आपको मिस जाने का भी चांस है। आप लॉन्ग रेंज पे खेल रहे हो, आप जितना भी डैमेज चेंज कर लो, जितना भी स्किन चेंज कर लो, या जितना भी रेट ऑफ फायर गन लेके आओ, आपका लॉन्ग रेंज पे M1014 damage नहीं देगा जो आप लोगों ने देखा। क्लोज रेंज पे डैमेज देगा पर लॉन्ग रेंज पे उस गन की तरह ये डैमेज नहीं देगा। सेवन सिक्स करके लग रहा है, एक बार तो मिस भी हो गया, मतलब पांच गोली मारना पड़ा है तब के बाद ना डाउन होगा। तो ये गन क्लोज रेंज के लिए नहीं है, लॉन्ग सॉरी लॉन्ग रेंज के लिए नहीं है। M1014 long range के लिए खेलना चाहते हो तो आप खेल सकते हो ये छोटा वाला शॉटगन M1887 से, ठीक है। तो ये रहा दो नंबर एक्सपेरिमेंट जो लॉन्ग रेंज पे था। First number experiment close range था। क्लोज रेंज पे दो गन सेम है, दो गोली मारोगे बंदा डाउन हो जाएगा, वेस्ट नहीं होगा। तो, तो लॉन्ग रेंज एक्सपेरिमेंट पे फेल हुआ हमारा M1014, but long range पे छोटा शॉटगन फेल नहीं हुआ। अब करेंगे दोनों गन का हेडशॉट एक्सपेरिमेंट, ठीक है। तो कौन सा शॉटगन हेडशॉट पे कितना डैमेज लेता है और बंदे का हेड पड़े तो क्या होगा। तो देखो पहले तो एक बंदे का इस छोटा शॉटगन से मारूंगा M887, एक हेडशॉट पड़ा, देख सकते हो एक हेडशॉट से ही बंदा डाउन होगा। आई थिंक 1920 करके पड़ा होगा, इतना सारा हेड मतलब स्कोर दिखा है पता नहीं, बट 1920 का पर एक शॉट पड़ा होगा, मतलब बहुत सारे निकलते हैं ना इसीलिए। तो चलो M1014 से हेडशॉट लेते हैं, इसका 15 16 पड़ा। तो देखो दोनों गन पे क्या फ़र्क है। जो छोटा शॉटगन था M887, उसका हेडशॉट डैमेज 1920 का था एक एक बुलेट, बट M1014 का बिना स्किन का डैमेज था 14 15 16, ये तीनों के बीच लगेगा, उसका 1920 था। तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं दोनों में से बेस्ट अब तक जा रहा है छोटा वाला शॉटगन, डबल डैमेज वाला शॉटगन। इसका पहले से ही हम देख रहे हैं तीनों राउंड पे ये छोटा शॉटगन मतलब M887 बहुत एडवांटेज ले रहा है कि इसका डैमेज ज़्यादा है, रेंज ज़्यादा है एंड इसको आप फ्रीली यूज़ कर सकते हो। आप फोर्थ राउंड है, फोर्थ राउंड पे देखो रिलोड स्पीड, तो हम देख रहे हैं दोनों गन का रिलोड रिलोड स्पीड देख रहे हैं, जो देख सकते हो। पहले वाला छोटा शॉटगन चला रहा हूँ, देखो इसका स्पीड देखो रिलोड स्पीड, और इसका रिलोड स्पीड देखो। तो मैं पहले छोटा शॉटगन मार रहा हूँ और इसका देखो कितना जल्दी रिलोड ले रहा है। बट M1014 जब आप फुल चलाओगे, देख रहे हो फुल चलाया और इसका कितना थोड़ा सेकेंड वाइज लेट लगा इसको रिलोड करने में। तो ये गन जल्दी रिलोड होता है और ये गन रिलोड स्पीड कम है, ठीक है, मतलब रिलोड स्पीड कम है M1014 का। दोनों गन ऐसे किया गया है। तो इसमें से फोर राउंड तक जीता हमारा छोटा shotgun M887, जो बहुत अच्छा काम कर रहा है, लॉन्ग रेंज पे काम कर रहा है, क्लोज रेंज पे काम कर रहा है, सब जगह पे ये शॉटगन कमाल का है और दूर रेंज पे सब रेंज पे एक गन बहुत ही धांसू चल रहा है। और लास्ट एक बात, लास्ट एक बात, ये फिफ्थ नंबर है, आप गोली मिस करते हो तो कभी भी इस शॉटगन से मार नहीं सकते। आप गोली मिस कर सक मिस करो तो इस शॉटगन से आप बंदे को कभी नहीं मार सकते। और एक बात, आपके पास ग्लूवल नहीं है तो कवर नहीं है तो ये शॉटगन चलाने का कोई काम ही नहीं बनता, जो उसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये ध्यान पे रखना, इसका रिलोड स्पीड दिखाया, लॉन्ग रेंज दिखाया, क्लोज रेंज दिखाया, सब रेंज पे ये बूया गया, मतलब ये विनर है छोटा shotgun M887, M1014 नहीं जीता। बट आप इसको यूज़ करते हो, बट आपको बहुत कुछ मेंटेन करना पड़ेगा। एक है कवर, जो पहली बात, दो नंबर इसका रिलोड स्पीड तो ज़्यादा है बट कवर नहीं लोगे उस टाइम पे M1014 आपको मार देगा क्लोज रेंज पे, क्योंकि क्लोज रेंज पे M1014 का डैमेज एंड ये शॉटगन का डैमेज काफ़ी फ़िलहाल एक जैसा नहीं, इससे उसका ज़्यादा है। आप देखा इसका 17 करके दे रहा था, उसका 26 करके दे रहा था बिना स्किन के। मतलब क्लोज रेंज पे दोनों गन पे खेलोगे तो आपके पास भेस्ट हो तब तो यार एक बंदा डाउन नहीं होगा दो शॉट में, तो आपको रिलोड करना होगा उस शॉटगन से। तो तब पोजीशन में ये शॉटगन आपको कोई काम नहीं दे सकता, M1014 ही काम आ सकती है।
बट आपको किसी को गन नहीं मिला, आप दो शॉटगन ले मार के कवर ले सकते हो, तो ये गन आप जरूर यूज़ करो। इसका हेडशॉट डैमेज ज़्यादा है, लॉन्ग रेंज से डैमेज कर सकते हो, तो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको कौन सा पसंद है, M1014 या M1887, मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। हेडशॉट डैमेज सब कुछ देख रहे हो तो ज़रूर बताना कौन सा आपको अच्छा लगता है। तो 5 गोली और इसका ओनली 2 गोली है, यही फ़र्क है। तो वीडियो को अच्छी लगे लाइक करो, शेयर करो, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो और डेली स्ट्रीम देखने के लिए डिस्क्रिप्शन पे नीमो टीवी सभी ज्वाइन कर लो मेरे भाई। Thanks for watching.